क्या है चाले जी सबके वेलिगम तोई पर आती है आयम मांचिया और हम कर रहे है लास्ट कर्शन हो मारी एक्सराइज 4.5 Determinant Chapter बेटी क्या क्या रहे If A has If A has inverse यह बोलू कि is invertible matrix of order 2 2 cross 2 है ठीक है Then क्या करना है Determinant of A inverse A inverse का Determinant किसके पराबर होगा इन में से यह बता रहे हमें तो देखो यहापे थोड़ा सा basic सा मैंने लिखा हुआ है क्यों 2 cross 2 हमें बताना है हमें किसी दी N के लिए लिए भी बताना Specific उसने बोल दिया तो मैंने specific लिए यहापे matrix 2 cross 2 का ABCD ठीक है तो हमें का चीए A inverse का Determinant चीद को पहने A inverse चाहिए A inverse के लिए पहने मैं यह को देखी हूँ कि यह क्या रहे मेरा Determinant Determinant का रहे AB minus BC जो की non zero मैं लेके चल रहे हूँ ताकि inverse हमारा exist कर चाहिए फिर A inverse कैसे निकलता है Adjoint upon Determinant Determinant तो यह हुआ Adjoint के से निकलता है 2 cross 2 के रहे इन उनों को Interchange Non-Diagnal Sine Change Diagnals Interchange Non-Diagnal Sine Change तो यह क्या मिलिया A inverse अब मुझे के रहे इसका Determinant का इंगे A inverse का क्या पहना होता है This upon This पर यह This into This करना था पर यह तो दोनों के अपॉन में तो इसका मितलब क्या रिख लेगा D upon this thing into A upon this thing समझ आरिये ना कि दोनों के अपॉन में तो इंपलों में हिंटू करेंगे तो ऊपर D ले आ जाएगा लेकिन नीचे Ad minus Bc 2 बार आ जाएगा square ठीक है तो क्यूंकि दोनों के अपॉन में करें तो नीचे दो बार आगया यह आगया ठीक है अब क्या करेंगे minus इंदोनों का product सेम चीज इसने भी होगी उपर minus B और minus C का product आगया तो इस प्लस C क्योंकि minus minus plus होगया plus Bc और नीचे Ad minus Bc का square Ad minus Bc का square आगया अब इसको simplify करो determinant of A inverse यहां से कितना आया नीचे LC हम लेने की जरूरती है denominator दोनों का सेम है तो डारेक्ली numerator हमें एक साथ लेख सकते हैं क्या मैंना D A minus Bc और आपॉंच में है Ad minus Bc और इसका square आगया अब ज़रा यह लेखो यह उपर और नीचे सेम चीज़ नहीं बन रही बस क्या आपके power 2 है यह आपके power 1 है यह D A लिखा है यह A D A लिखा है पर A D A लिखा है पर D A numbers are simple order matter नहीं करता तो अब क्या होगा यह एक बार यह एक बार यह एक बार cancel हो गया तो इसका मतलब हमें क्या मिला determinant of A inverse 1 upon A D minus B C और A D minus B C क्या है determinant of A है यह नहीं को तो इनको मसे कुछ नहाग की में पी गल रही है determinant of A A D minus B C यह आप A D minus B C की जगा determinant of A लिख दो तो इहां से हमें क्या मिला determinant of A inverse is equal to 1 upon determinant of A चीक है क्योंकि 1 उपर आप नीचे यह determinant of A है तो यहां से हमें क्या दिख रहे है 1 upon determinant तो इसका मिला answer B आगया चीक है ऐसी एगर 3 क्रास 3 के लिए बोले तो ग्या प्रूब कर सक्यो और in general N के लिए भी आप रिजल्ट को याद कर्यो तीक है? So I hope you understood this if you did not understand तो दूबार देख तो वीडियो, आचाएगा समझ में click explain to the answer second team So finally done with this exercise, I'll see you in the next video I mean the next exercise की वीडियो तब तर के लिए हस्ते मस्करा तेरा अपना धान रखो अपने दोस्तों का धान रखो उन्हों ये वीडियो दिखाओ, like करो प्रोबलम अदो कमें करो, शेर करो and take care